हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों, जैसा कि 11 सितंबर 2020 को आपका एजी का जो पेपर था BHU BSc AG वो कंप्लीट हुआ है। तो आज के इस वीडियो में हम मेंटल एलिजिबिलिटी का जो पोर्शन है उसे सॉल्व कराऊंगा। इसके पहले मैंने बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री जो आपके BHU BSc AG से हैं मैंने उसको सॉल्व करा रखा है और उन सभी सॉल्व पेपर का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं मेंटल एलिजिबिलिटी के क्वेश्चन कौन से हैं और उसके राइट आंसर क्या है। तो इस बार जो रीजनिंग के क्वेश्चन थे यानी कि मेंटल एबिलिटी के जो क्वेश्चन थे उसमें अर्थमेटिक के क्वेश्चन कई पूछे गए हैं, तो जो मैथ के जो स्टूडेंट हैं उन्होंने तो बहुत अच्छे से सॉल्व किया होगा। बाकी बायो के जो स्टूडेंट हैं उनको प्रॉब्लम रही होगी। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें के का मान आपको बताना है, ठीक है। तो मैं आपको सीधे आंसर बताऊंगा। आप आपका जो भी क्वेश्चन बुकलेट है यानी जो भी सेट है आप उससे क्वेश्चन अप डाउन होगा, आप उससे मैच करा लीजिएगा। तो सीधे बात करते हैं इसके आंसर की। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन फर्स्ट, इसका आंसर है टू। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं तो यहाँ पर चौथे का शीर्ष बिंदु बताना, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू है। तो टू का option number two right answer है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं, यहाँ पर यदि समांतर श्रेणी एन पदों का योग दिया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे दूसरे पद का मान बचा हुआ है, तो दूसरे पद का मान है ग्यारह, right option option two. Question number four है जो कि प्रोबेबिलिटी से दिया हुआ है, तो एक थैले में चालीस गेंद हैं, इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन थर्ड, जिसका राइट आंसर है टेन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, थोड़ा सा आप क्लियर नहीं दिख रहा होगा, आप थोड़ा सा एडजस्ट करें हमारे साथ। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर है, यहाँ पर आपको संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित किया गया है, तो इसकी माध्यमिका बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव हो चुका है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। एक समांतर श्रेणी में प्रथम पद दो है एवं अंतिम पद उनतीस है तथा प्रथम अन्य पदों का योग एक सौ पचपन है, तो कॉमन डिफरेंस यानी कि पदों का अंतराल होगा, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट, जिसका आंसर है वन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, द्विघात समीकरण दिया हुआ है, ठीक है, two x square minus x minus six equal to zero के मूल होंगे, ठीक है, तो इसका आपको राइट आंसर बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, एक द्विघात समीकरण दिया हुआ है, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, के का मान, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर वन सही है, यानी कि इसका राइट आंसर है जीरो, ठीक है, यानी कि जीरो वैल्यू आएगा, तो इसका right option option first. Question number ten की बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको ल स और म स निकालना है, क्वेश्चन दिए हुए हैं पी और क्यू का, तो राइट ऑप्शन है option four. Question number eleven की बात करते हैं, यहाँ पे रीना पूरब की तरफ ए से बी दस फीट चलती है और फिर वह दाएँ तरफ मुड़ती है और तीन फीट चलती है, फिर वह दाईं ओर मुड़ती है और चौदह फीट चलती है, तब इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू पाँच फीट। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अरुण कहा यह स्त्री मेरी माँ के पौत्री की पत्नी है, अरुण उस स्त्री का क्या होगा? तो इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन टू ससुर, father in law. Question number thirteen है, एक स्त्री उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है तथा सौ डिग्री घड़ी की दिशा में मुड़ती है और फिर वह 190 डिग्री घड़ी की उल्टी दिशा में मुड़ती है, तब वह किस दिशा में है? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू पश्चिम, वेस्ट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, उस शब्द को चुनिए जो समूह से दूसरे शब्दों से कम से कम एक समान है। तो right option option first calendar. Question number fifteen है, उस शब्द को चुनिए यानी कि दूसरे शब्द के कम से कम एक समान होते हैं। यहाँ पर राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर तांबा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, उस संख्या को चुनिए जो समूह दूसरे से अलग है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन है option first one twenty five. Question number seventeen की बात करते हैं, निम्न चार में तीन एक तरह के हैं और एक समूह बनते हैं, इसमें से कौन सा एक समूह नहीं है, यानी कि इसमें से एक अलग है इन तीनों से, ठीक। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन है option four. Question number sixteen की बात करते हैं, किसी कूट भाषा में कंप्यूटर को, तो इसका राइट आंसर है option third. Question number nineteen की बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यदि रोज़ को सिक्स एट टू वन से कोड लिखा गया है तो इसका आपको आंसर बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन है option third. Question number twenty की बात करते हैं, यहाँ पर जेड आर की वैल्यू दी गई है, जे कैसे लिखा जाएगा बताना है, तो इसका right option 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 two सही है, यानी कि 125 आंसर सही है, ठीक है, मैंने गलत टिक लगा दिया है, राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू, ठीक है ना, आप उसको सही कर लीजिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्न में से कौन सा चित्र महिला डॉक्टर तथा मरीज के संबंधों को बताता है? राइट ऑप्शन फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा चित्र डॉक्टर, अध्यापक और इंजीनियर को बताता है? तो right option option two. Question number twenty three, यदि हवा को हरा, हरे रंग को नीला, नीले रंग को आकाश, आकाश को पीला, पीले को पानी तथा पानी को गुलाबी कहा जाए तो निर्मल आकाश का रंग कैसा होगा? तो राइट ऑप्शन है option first. Question number twenty four है, यदि ई बराबर फाइव तथा आर ई डी को सेवन से कोड किया जाए तो इसका राइट ऑप्शन है आपका ऑप्शन टू है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में है, यदि ट्रेन को बस, बस को ट्रैक्टर, ट्रैक्टर को कार, कार को स्कूटर, स्कूटर को साइकिल तथा साइकिल को मोपेड कहा जाए तो खेत को जोतने के लिए क्या प्रयोग किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन फोर कार, ठीक है।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मैंने आपके B H U B S C A G से जुड़े हुए जितने भी सेक्शन है, चाहे बायो हो, चाहे केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो या फिर मेंटल एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, सभी को मैंने सॉल्व कर रखा है। आप ज़रूर हमारे चैनल पर विजिट करें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट पा सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।